Hey everyone, welcome back to my YouTube channel Yoneek Classes. तो आज हम क्लास ट्वेल्थ जो है आपकी उसका Home Science के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे, वो भी सभी चैप्टर्स में से। ऑल चैप्टर्स के हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे, यानी कि जो भी मुझे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके लग रहे हैं फॉर Term2, वो सारे के सारे हम देखने वाले हैं। तो फटाफट से आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं एंड कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं कि आपकी प्रेपरेशन कैसी चल रही है Home Science की। बाय the way, मैंने काफ़ी सारे चैप्टर्स की जो एक्सप्लेनेशन है वो करा रखी है, प्लस में उनके important question separate separate videos में बता रखे हैं, जैसे कि 21 चैप्टर हो गया आपका विकास तथा पत्रकारिता वाला, और 10 चैप्टर हो गया और 11 चैप्टर हो गया। इन तीनों की फुल एक्सप्लेनेशन प्लस में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो मैंने बना रखी है, तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी, अगर आप उसे देखना चाहें तो देख सकते हैं। अब बात करते हैं कि आज हम किस तरीके से अपने क्वेश्चंस को करेंगे। देखो, फर्स्ट ऑफ ऑल अगर मैं आपको कहूँ तो आपको देखो जो Home Science है ना, उसको आपको अपनी लाइफ से रिलेट करते हुए चलना होता है हमें। जैसे कि आपके कपड़ों वाले चैप्टर है, कपड़ों की देखभाल वाला चैप्टर है, फिर उसमें मशीन्स आ जाती हैं, फिर आपके होटल मैनेजमेंट वाला चैप्टर है, ठीक है। इस तरीके के काफ़ी सारे आपके चैप्टर्स जो हैं वो इस साल लगे हुए हैं Term2 में। तो वो सभी के सभी अगर आप अपनी लाइफ से रिलेट करते हुए चलेंगे तो ही आप उनके अच्छे से आंसर दे सकते हैं। अगर आप उन्हें लाइफ से रिलेट करते हुए नहीं चलेंगे तो फिर आंसर देना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा। अब लाइफ से रिलेट करते हुए चलने का मतलब ये है कि आपको चीज़ों को रटना नहीं है, समझना है, ठीक है। जो बच्चा चीज़ों को रट रहा है वो बहुत गलत कर रहा है, क्योंकि रटने से कुछ भी चीज़ नहीं हो पाएगी याद, ठीक है। समझ के याद करोगे तो हो जाएगा। तो फटाफट से आज के क्वेश्चंस हम देख लेते हैं। सबसे पहला आपका आज का जो क्वेश्चन है वो 13 चैप्टर में से मैंने लिया है, ठीक है। ये आपका मशीनों वाला चैप्टर है, तो फटाफट से इसके क्वेश्चंस देख लेते हैं और वही क्वेश्चंस कराऊंगी जो कि मैंने आपके पेपर में एनालाइज किए थे, यानी कि जो cbse ने Sample Paper दिया था उसमें क्वेश्चंस जो थे वो पूछे गए थे, ठीक है। और आपको याद भी होगा, और अगर याद नहीं है, यानी कि अगर आपने नहीं देखी है उस Sample Paper की वीडियो, वो भी जाके देखो, उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगी। तो बात करते हैं आपका आज का क्वेश्चन जो है फर्स्ट वाला, उसकी वस्त्रों की सफाई को प्रभावित करने वाले चार कारक लिखिए। जो कपड़े होते हैं उनकी सफाई करनी, यानी कि उनकी धुलाई करनी है बेसिकली, तो उनको प्रभावित करने कोई चार कारक, यानी कि जो उन्हें प्रभावित करें वो कारक हमें बताने हैं। तो सबसे पहला आपका कारक हो जाएगा वस्त्रों के रेशे की मात्रा व धागे, यानी कि जो कपड़ा है उसमें जो रेशे हैं या फिर जो धागे हैं उनकी मात्रा कितनी है वो डिपेंड करती है। सेकंड, जो वस्त्र है उसकी जो निर्माण हुआ है उस कपड़े का वो किस तरीके से हुआ है, यानी कि किस तकनीक से हुआ है, किस टेक्नोलॉजी से हुआ है, वो चीज़ भी डिपेंड करती है, वो चीज़ भी निर्भर करती है।
उसके बाद जो वस्त्र की परिसज्जा की गई है, यानी कि ऊपरी जो सजावट होती है वो जो की गई है वो कैसी है। अगर हमें कपड़ा देखो, सपोज करो अगर हमें कपड़ा धोना है तो काफ़ी सारे कपड़े ऐसे होते हैं जिन्हें हम वॉशिंग मशीन में नहीं धो सकते। जैसे कि अगर मैं आपको बताऊं तो काफ़ी सारे एक्सपेंसिव कपड़े ऐसे होते हैं जिन पे जो उनकी ऊपरी जो सजावट होती है उसमें काफ़ी सारे स्टोन्स लगे हुए होते हैं, देखने में बड़े प्यारे लगते हैं, वो उन्हीं के पैसे होते हैं, यानी कि जो एक्सपेंसिव कपड़ा है उन स्टोन्स के ही वो पैसे होते हैं जो हमने दिए हैं दुकानदार को कपड़ा खरीदते हुए। तो क्या हम उसे ख़राब करना चाहेंगे? बिल्कुल भी नहीं। तो कभी भी उसे वॉशिंग मशीन में नहीं धोना चाहिए, उसे हाथों से ही धोना चाहिए, क्योंकि ये भी काफ़ी डिपेंड करता है। और ऐसे ही काफ़ी सारे जैसे कोई ऊनी कपड़ा होता है उसे किस तरीके से धोना है, इनके सभी के अलग अलग जो मेथड्स हैं ना वो होते हैं, ठीक है। और जो आपने देखा होगा जो मॉडर्न आपकी वॉशिंग मशीन होती है उसमें काफ़ी सारे आपको जो ऑप्शंस हैं वो दिए जाते हैं कि गर्म पानी से धोना चाहेंगे, ठंडे पानी से धोना चाहेंगे, बेडशीट धोना चाहेंगे मशीन में, डेली यूज़ के कपड़े धोगे या फिर हैवी धोगे, इस तरीके से काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको दिखाए जाते हैं उसमें, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आप लिख सकते हैं वस्त्र का जो विशेष उपयोग है, यानी कि किस तरीके से हम वस्त्र का उपयोग करते हैं उस पर भी निर्भर करता है कपड़ों की सफाई का जो कारक है वो। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर टू यहाँ से, और ये बोला गया है वस्त्रों की धुलाई एक विज्ञान और कला दोनों है, इस कथन की विवेचना कीजिए। ये वाला क्वेश्चन आपका Sample paper में भी आया था Term2 के लिए जो cbse ने रिलीज किया था वो, ठीक है। तो उसी से रिलेटेड आपको करा रही हूँ ये वाला क्वेश्चन, मैंने जानबूझ के लिया है ताकि बच्चों को बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए। तो देखो ये वाला जो क्वेश्चन है इसका आंसर आपको किस तरीके से देना है। देखो जो हम कपड़े धो रहे हैं, वो जो धुलाई कर रहे हैं हम कपड़ों की, तो वो एक विज्ञान और कला किस तरीके से अगर हम उसे लगाएं तो विज्ञान क्यों है, क्योंकि उसमें नई नई जो साइंस ने टेक्नोलॉजीज निकाली है, नई नई जो तकनीकें निकाली हैं जिसका प्रयोग करके हम अपने कपड़ों को धोते हैं, वो तो विज्ञान के उसमें आ गया। अब कला क्यों है भाई, इसमें हम कोई आर्ट एंड क्राफ्ट थोड़ी कर रहे हैं, नहीं, आर्ट एंड क्राफ्ट ही कला नहीं होती, आर्ट एंड क्राफ्ट के अलावा भी कला होती है। जैसे कि कुछ हम कपड़े धो रहे हैं तो उसके लिए हमारे पास जो कौशल होते हैं, जो स्किल्स होती हैं वो हमारे पास होनी चाहिए, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं। अगर वो कौशल हमारे पास नहीं है तो फिर हम कपड़े को अच्छे तरीके से नहीं धो पाएंगे, हम कुछ ना कुछ ख़राब कर देंगे। ऐसा होता है कई बार कि हम कोई ऐसा कपड़ा डालते हैं जिसका जो मानो नेट का कपड़ा है तो वो फट जाएगा वॉशिंग मशीन में धोने से, ऐसा होता है तकरीबन। तो हमें अगर उस चीज़ के बारे में जानकारी ही नहीं है तो हम कपड़ों की धुलाई किस तरीके से कर सकते हैं। इसीलिए विज्ञान और कला दोनों ही है। तो आप लिख सकते हैं वस्त्र की धुलाई एक विज्ञान है क्योंकि यह वैज्ञानिक सिद्धांतों और तकनीकों के अनुप्रयोग पर आधारित होती है। और कला किस तरीके से है, सौंदर्य पूर्व पूर्वक रुचि का निर्माण प्राप्त करने के लिए संबंधित जो कौशल हैं उसमें निपुणता होनी आवश्यक होती है, ठीक है। अब चलते हैं अपने दूसरे चैप्टर की तरफ, देखते हैं दूसरे चैप्टर से कौन से चैप्टर से आपके क्वेश्चंस जो हैं वो आ रहे हैं।
अच्छा, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 15 वाले चैप्टर से, आतिथ्य प्रबंधन वाला, ठीक है। तो उसमें से आपका क्वेश्चन है, एक होटल में प्रमुख कार्यालय पर्यवेक्षक किन कार्यों के लिए उत्तरदायी होता है। तो ये वाला क्वेश्चन भी आपके Sample paper में आपसे पूछा गया था, इसलिए मैंने दोबारा से रिपीट किया है, क्योंकि देखो अगर आप Sample paper को अच्छे से करके जाओगे तो ऑब्वियसली आपका जो एग्जाम होगा वो बहुत अच्छा जाएगा, क्योंकि Sample paper में से ही काफ़ी सारे क्वेश्चंस हमारे आते हैं, हमने हमेशा से देखा है, एनालाइज किया है, इसीलिए आपको बार बार वही क्वेश्चंस करा रही हूँ ताकि आपको ये अच्छे से आपके दिमाग में बैठ जाए और अच्छे से समझ में आ जाए। और यहाँ पे आंसर्स बहुत अच्छे से दिए हुए हैं। तो आपका जो इसके उत्तरदायित्व यानी कि इसके कार्य क्या होते हैं, बेसिकली हमें ये बताना है पर्यवेक्षक के। तो क्या क्या कार्य होते हैं। पहला तो होता है कि जो अतिथि आने वाले हैं, यानी कि जो गेस्ट आने वाले हैं उनका स्वागत करना, उनका welcome करना। जैसा कि आप कभी बड़े बड़े होटल्स में जाओगे या फिर कभी गए होगे तो आपने देखा होगा कि वहाँ पे बाहर ना खड़े रहते हैं और फिर आके हमारा welcome करते हैं, हमें बुलाते हैं, हमें बताते हैं कि हमारे होटल की क्या क्या फैसिलिटीज़ हैं, क्या क्या स्पेशलिटीज़ हैं, ठीक है, ये सारी चीज़ें हमें बताते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है, एक पाली का पूरा उत्तरदायित्व होता है इसके ऊपर। फिर उसके बाद नेक्स्ट आप लिख सकते हैं, अतिथियों को उनकी बुकिंग के अनुसार कमरा जल्द से जल्द प्रदान करना, यानी कि जो अतिथि हैं, जो गेस्ट हमारे आए हैं रुकने के लिए हमारे होटल में, तो उन्होंने कुछ ना कुछ बुक किया होगा रूम, तो वो जो कमरा बुक किया है उसमें जल्दी से जल्दी उनको कमरा दिलाना। यानी कि देखो पहले से बुकिंग हो जाती है तो ऐसा तो नहीं है कि उस कमरे में उन्हीं का नाम हो गया और अब दो दिनों तक अब वो खाली रहेगा, नहीं, उससे पहले भी कोई उसमें रुका होगा और वो जाने वाला होगा, तो जल्द से जल्द उनका क्या करना, उनको कमरा दिला देना, ऐसा ना हो कि उन्हें वेट करना पड़े, तो ये कार्य भी होता है। उसके बाद कमरों के आधिपत्य की जांच करना, यानी कि जो कमरे हैं उनकी जांच करना कि कमरे किस तरीके से पूरा रखा गया है, सारी चीज़ें वहाँ पे है या नहीं, जैसे कि अब वहाँ पे पानी पीने के लिए अवेलेबल है या नहीं, जो वॉशरूम्स होते हैं उसमें सोप है या नहीं, और शैम्पूज़ हैं या नहीं, इस तरीके की काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। या फिर वहाँ का जो टीवी है, जो टेलीविज़न लगा हुआ होता है वो चल रहा है या फिर नहीं, तो ये सारी चीज़ों की जाँच करना किसका, पर्यवेक्षक का कार्य जो है वो होता है। तो क्लियर है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, सहायक सेवा विभाग के अंतर्गत कौन से विभाग आते हैं। जो आपकी सहायक सेवा विभाग है उसके अंतर्गत हमारे चार जो विभाग हैं वो आते हैं। तो वो कौन कौन से हैं। पहला आपका विभाग जो है वो होता है वित्तीय और लेख विभाग, लेखा विभाग, यानी कि जो धन से रिलेटेड विभाग है, वित्तीय मीन्स धन, पैसे से रिलेटेड जो भी आपका विभाग होता है वो। सेकंड इंजीनियरिंग विभाग, थर्ड आपका मानव संसाधन विभाग होता है, एंड फोर्थ आपका विक्रय तथा विपणन विभाग होता है। तो ये सभी आपको अच्छे से डिफाइन करने आने चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलती हैं।
चलिए जी, आपका अगला प्रश्न है, आपकी माँ जब बाज़ार से कोई सामान खरीदती है तो उनकी कौन सी चार अपेक्षाएं हैं? यानी कि अगर हम भी कभी कुछ बाज़ार से ख़रीदने जाते हैं या फिर आपकी मम्मी जाती हैं या फिर आपके घर में से कोई भी बड़ा जाता है तो उसकी कुछ अपेक्षाएं होती हैं। सबसे पहली तो ये होती है कि हमें जो सामान है वो कम कीमत पर मिल जाए, यानी कि हमारा मानना हमेशा ये होता है कि जो दुकान वाला बता रहा है ना उससे थोड़ा सा कम मिले हमें, क्योंकि हमारे माइंड में जो भारतीय महिलाएं होती हैं बेसिकली उनके माइंड में ये चलता है कि जो भी दुकानदार बता रहा है वो दस बीस रुपये बढ़ा के बता रहा है, तो हमें बिल्कुल उचित मात्रा जो है सामान की प्लस में उचित कीमत जो है वो मिले, यानी कि जितनी मात्रा में हम सामान खरीदना चाहते हैं वो तो मिले ही मिले, लेकिन उसकी जो कीमत है वो भी घट कर मिले। तो पहला तो ये लिख सकते हैं कि उचित कीमत मिलनी चाहिए। सेकंड, उन्हें उस सामान के बारे में पूरी जानकारी मिले, यानी कि ऐसा भी होता है कि अगर हम कुछ नई चीज़ खरीदने जा रहे हैं बाज़ार में या फिर हम बाज़ार में शॉपिंग करने के लिए चले गए और हमें कुछ नई चीज़ दिख गई तो हमारे मन में जिज्ञासा उठ जाती है कि भाई ये है क्या, हमें इसके बारे में जानना है, होती क्या है ये चीज़। जानने के बाद हमें संतुष्टि मिलती है, उसके बाद हमारा मन करे तो हम उसे खरीदते हैं या फिर नहीं। तो सेकंड चीज़ ये भी हो गई। आपको इन्हें अच्छे से डिफाइन करना है, मेरा मतलब ये नहीं है कि आप खाली यही लिख के आएंगे, आप लिख सकते हैं उचित कीमत और फिर ऐसे डैश करके और उसे चार पांच लाइनों में डिफाइन करना है, ठीक है। उसके बाद है वे सामान अच्छी गुणवत्ता वाला, यानी कि जो क्वालिटी है सामान की वो अच्छी हो। हम हमेशा यही चाहते हैं कि हम जो भी कपड़ा खरीदें या फिर कुछ दूसरा सामान भी खरीदें, मान लो खाने पीने का खरीद रहे हैं, तो हमारा मानना हमेशा ये होता है कि जो भी हम खरीद रहे हैं उसकी गुणवत्ता, उसकी क्वालिटी अच्छी हो, यानी कि हमारे पैसे ऐसे वेस्ट ना जाएँ, ख़राब ना जाएँ। हम जो भी खरीद रहे हैं, ऐसा नहीं होता हमारे मन में कि भाई ये चीज़ खरीद ली अब ये कम से कम एक साल तो चलनी चाहिए, ऐसा मन में आता है। और कपड़े को देखकर भी हम पहचान लेते हैं कि हाँ ये वाला कपड़ा एक साल चल जाएगा, नहीं ये वाला नहीं चल पाएगा, ऐसा होता है कभी कभार। और कभी कभार अगर हम खाने पीने की चीज़ को देखते हैं तो वो भी हम हमेशा यही चाहते हैं कि हम अच्छे वाले चावल ही खरीदें, हम बेकार क्यों खरीदें या फिर ऐसे क्यों खरीदें जिसमें कि कंकड़ वगैरह है, बिल्कुल साफ़ सुथरे चाहिए हमें चावल, ऐसा होता है, ठीक है। तो आप अपनी लाइफ से रिलेट करते हुए चलोगे तो मैंने स्टार्टिंग में बोला था तभी आंसर अच्छे से लिख सकते हो। तो इस तरीके से करके आओगे तो बहुत बेस्ट रहेगा। उसके बाद है उन्हें सामान सही वजन और माप का मिले, यानी कि जो सामान है उसकी मात्रा भी सही हो। जैसा कि मैंने आपको फर्स्ट ही पॉइंट में बता दिया था कि कम कीमत पे और सही मात्रा में हमें जो सामान हम खरीदना चाहते हैं वो हमें मिले। तो देखो ऐसे कुछ क्वेश्चंस होते हैं जो कि आपसे पेपर में पूछे ही जाते हैं, यानी कि ऐसा होता है आपको केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस दे दिए जाते हैं, यानी कि कुछ ऐसे केस दे दे कि आपकी मम्मी वहाँ जा रही हैं, उनको ऐसी चीज़ खरीदनी है तो उसके वो क्या अपेक्षाएं करेंगी, या फिर वो किस तरीके से जो भी आपके चैप्टर में है उसको घुमा फिरा के पूछेंगे। Home science में हमेशा यही होता है। तो क्वेश्चन की लैंग्वेज समझ ली तो आंसर लिखना बहुत आसान है, चुटकियों का खेल है, इसीलिए सबसे पहले क्वेश्चन की लैंग्वेज समझना सीखो, ठीक है। उसके बाद अब एक और चीज़ बताना चाहती हूँ, जो भी क्वेश्चंस मैं यहाँ पे आपको करा रही हूँ इनमें से मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी देती हूँ कि एक दो क्वेश्चंस तो ज़रूर आपके आए ही आएंगे पेपर में, क्योंकि कुछ क्वेश्चंस मैंने ऐसे देखे हैं जो कई बार पेपर में रिपीट हुए हैं। तो बार बार बोल रही हूँ कि उन्हें अच्छे से करके ज़रूर जाना है, जो भी करवा रही हूँ अच्छे से करके जाओगे तो Home Science में अच्छे नंबर आ जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए अगला आपका क्वेश्चन है, एगमार्क क्या होता है और ये किस संस्था द्वारा जो है दिया जाता है। तो एगमार्क हम सभी को पता है क्या चीज़ होती है, एक ऐसा चिन्ह होता है, एक ऐसा आपका जो प्रोडक्ट है उसके पीछे बना हुआ होता है, जिससे कि उसका मानना क्या होता है कि ये वातावरण को प्रदूषित नहीं करेगा, यानी कि जो हमारा एनवायरनमेंट है उसमें कोई भी पॉल्यूशन ये नहीं फैलेगा। फॉर एग्जाम्पल जो एगमार्क्स होते हैं वो ज़्यादातर साबुन, डिटर्जेंट और आपके जो पैकेट्स होते हैं, कागज़ होते हैं, ठीक है, इन सब पे देखा जाता है, या फिर जो भी आपके ब्यूटी प्रोडक्ट्स होते हैं उनमें भी मोस्टली ये देखा जाता है एगमार्क। तो इनका जो मानकीकरण चिन्ह है वो भारतीय मानक ब्यूरो द्वारा दिया जाता है, यानी कि बी I S के द्वारा दिया जाता है। ठीक है, क्लियर है, ये वाला क्वेश्चन भी आ सकता है तो अच्छे से याद करके जाना। और देखो ये जो एगमार्क वाला क्वेश्चन है वो एक नंबर में आ सकता है और दो नंबर में आ सकता है, उससे ज़्यादा नहीं आएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, रीना उपभोक्ता अध्ययन क्षेत्र में जीविका बनाना चाहती है, इसके लिए उसे कौन सी शिक्षा लेनी चाहिए, उन्हें चार विकल्प सुझाइए। अब ऐसे क्वेश्चंस भी आते हैं कि भाई कोई आपका जान पहचान का है और उसे Home Science में आगे कुछ करना है, तो उसके लिए उसे कुछ ऐसी सलाह दो कि वो कौन से कोर्स करे जिससे कि वो क्या करे, अपने करियर को बना ले। तो ऐसे क्वेश्चंस आपको बहुत देखने को मिलेंगे Home Science में। तो फटाफट से देखते हैं। सबसे पहले तो इसे बीएससी करनी चाहिए, Home Science से बीएससी करनी चाहिए, BSc from home science, BSc गृह विज्ञान से करे, ठीक है। फर्स्ट ईयर लिख सकते हैं, बीएससी परिवार संसाधन प्रबंधन से कर सकती है, बीएससी गृह प्रबंधन से कर सकती है और बीबीए व्यवसाय प्रशासन से कर सकती हैं। तो ये चार आपके हो गए, इनको आप अच्छे से बता सकते हैं इनके बारे में कि ये कोर्सेज क्या होती हैं। आप चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका वो अभियान क्या है, अपनी पसंद की समस्या पर अभियान के एक नारा दीजिए। ये आपका 21 चैप्टर से यानी कि विकास पत्रकारिता वाले चैप्टर से है, जिसको बच्चे 17 नंबरिंग से भी जानते हैं, ठीक है। तो अभियान क्या होता है, किसी विशेष उद्देश्य के लिए बैठकों, भ्रमण यात्राओं, लेखों, लिखित सामग्री के वितरण या प्रदर्शनीय का मिला जुला उपयोग करना जो है अभियान कहलाता है। यानी कि कोई एक स्पेसिफिक टॉपिक हो, ऐसा ना हो कि उसमें बहुत सारे टॉपिक्स मिले हुए, कोई भी एक, जैसे कि प्रदूषण पर हो सकता है, या फिर ऐसा हो सकता है कि जो बालिकाएं होती हैं, जो महिलाएं होती हैं, उनकी शिक्षा से रिलेटेड हो सकता है। जैसे कि अभियान का एक नारा होता है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, ठीक है, और स्वच्छ भारत स्वस्थ भारत, इस तरीके से भी काफ़ी नारे होते हैं, आपने सुन ही रखा है। तो इसी को अभियान कहते हैं कि एक स्पेसिफिक, एक विशेष उद्देश्य के लिए कोई बैठक की जाए या फिर उसके लिए कुछ एनालाइज वाली यात्रा की जाए, जान, जो जांच पड़ताल होती है वो की जाए और उसके बाद उस पर एक लिखित सामग्री या फिर वितरण प्रदर्शनी है से मिला जुला कुछ उपयोग करके क्या बनता है, एक अभियान जो है वो निकल कर आता है। और नारा आप कुछ भी दे सकते हो जो आपको पसंद हो। और ये क्वेश्चन आपके Sample paper में पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला जो आपका प्रश्न है वो है विकास संचार की आवश्यकता, विशेष आवश्यकताएं क्या हैं। तो फटाफट से आपको बताना है कि उसकी विशेषताएं और आवश्यकताएं क्या हैं। देखो, विकास जो संचार होता है मैंने बहुत अच्छे से आपको एक्सप्लेन किया है चैप्टर में, तो वो देख सकते हो। और इसके सेपरेटली जो आपके वो होते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वो भी बना रखे हैं, तो वो भी आप जाके देख सकते हैं। अब बात करते हैं विकास संचार की हमें आवश्यकता क्यों। सबसे पहले आवश्यकता तो ये है कि अगर विकास संचार नहीं होगा, यानी कि अगर पत्रकारिता या फिर जनसंचार ऐसा कुछ होता ही नहीं, तो हमें जो देश में चल रहा है, जो वर्ल्ड में चल रहा है, उसके बारे में पता नहीं चलता। जैसे कि अगर अभी हम एग्जाम्पल लें तो रूस और यूक्रेन के बीच में युद्ध हुआ, ठीक है, लड़ाई चल रही है, तो अगर हमारे यहाँ पे मीडिया वाली नाम की कोई चीज़ होती ही नहीं तो हमें कैसे पता चलता कि रूस और यूक्रेन के बीच में लड़ाई हो रही है, ठीक है। इसी तरीके से काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं, जैसे कि देश में काफ़ी सारी अलग अलग चीज़ें हुई हैं, ठीक है, तो उनके बारे में पता कैसे चलता, या फिर हमें ये कैसे पता चलता कि आज आज से एक हफ्ते बाद चुनाव है। इस तरीके से प्रचार कितना हो रहा होता है टीवी चैनल्स पे, रेडियो पे इतना प्रचार हो रहा होता है, तो ये सारी चीज़ें आपको पता है ये किस लिए होता है, ताकि जो जनता है उसे पता चले, उसे जागरूक करने के लिए, सूचित करने के लिए, सूचना प्रदान करने के लिए। पहली चीज़ तो ये है। दूसरी चीज़, जो पिछड़े वर्ग हैं या फिर जो कमज़ोर वर्ग हैं, उनका जो जीवन स्तर है उसको अच्छा बनाने के लिए विचार संचार जो है, विकास संचार जो है, काफ़ी अच्छी जो भूमिका है वो निभाता है। बाय द वे, बाकी बात रहे तो जो नई नई जो टेक्नोलॉजीज़ प्रौद्योगिकी जो निकल रही हैं उनकी जानकारी देना, यानी कि शिक्षा की उस क्षेत्र में हो, स्वास्थ्य के क्षेत्र में हो, कृषि के क्षेत्र में हो, या फिर आपके पर्यावरण के क्षेत्र में हो, सभी के क्षेत्र में जो भी नई नई जो प्रौद्योगिकी आजकल बन रही हैं उनके बारे में बताना कि हाँ भाई, अगर मीडिया होती नहीं, अगर ऐसा कुछ होता ही नहीं, तो हमें क्या एच आई वी जो बीज हैं, सीड्स हैं, उनके बारे में पता चलता, या फिर हमें पता चलता कि इससे कितनी हरित कर, जो क्रांति है वो आई है। तो ये सारी चीज़ें हमें किससे मिल रही है, ये सारी सूचना हमें किससे मिल रही है, विकास संचार से मिल रही है। तो ये कितना महत्वपूर्ण हो जाता है, ठीक है। इसी तरीके से आजकल काफ़ी नई नई चीज़ें चल रही होती हैं, जैसे कि जो बच्चे होते हैं वो अपने भविष्य के लिए अभी से तैयारी करनी स्टार्ट कर देते हैं। आपने भी कर दी होगी कि हमें फ्यूचर में क्या बनना है, किसी को टीचर बनना होगा, किसी को डॉक्टर बनना होगा, और आर्ट्स लिए तो ऑब्वियसली आपको टीचर या फिर आ, कोई पुलिस ऑफिसर बनना होगा, ठीक है, या फिर किसी को एयर होस्टेस बनना होगा। तो ये काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं आपके फील्ड में भी। तो उसके लिए भी आपने अपने भविष्य के लिए भी अभी से सोचना तैयार कर दिया है, तो उसके बारे में जानकारी कहाँ से मिल रही है? मीडिया से ही मिल रही है। आप मोबाइल फ़ोन पर सर्च करते हैं कि भाई इसकी क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है इसका, तो वो कौन दे रहा है आपको? मोबाइल फ़ोन से दे रहे हैं, सोशल मीडिया से पता चल रहा है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप इसमें इंक्लूड कर सकते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है चैप्टर नंबर टेन से, ठीक है, और इसकी मैंने अलग से वीडियो बना रखी है इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, तो अगर आप उसे देखना चाहें तो उसे भी देख सकते हैं। बात करते हैं क्वेश्चन क्या है, बुनावट से आप क्या समझते हैं? वस्त्रों की बुनावट किन तीन बातों पर निर्भर करती है? बुनावट क्या होती है? यानी कि जो हम वस्त्र को छूकर पहचान कर देख सकते हैं, छूकर हमें पता चलता है कि ये सॉफ्ट है, हार्ड है, या फिर चुभने वाला है, मुलायम है, कड़ा है, ठीक है, इस तरीके से हम पहचानते हैं। तो बुनावट वही होती है जिसे हम बुनावट देखने और छूने की एक संवेदी अनुभूति होती है जो वस्त्र की स्पर्श तथा दृश्य गुणवत्ता को बताती है, ठीक है। अब बुनावट के तीन कारक हमें बता फटाफट से देखने हैं कि तीन बातें जो होती हैं उन पर निर्भर करते हैं बुनावट। सबसे पहला वह कैसा दिखता है, यानी कि चमकीला है, मंद है और पारदर्शी है या फिर अपारदर्शक है, यानी कि ट्रांसपेरेंट है या फिर नहीं है, ठीक है। और घना है, चिकना है, किस तरीके का है, देखने से हम पता चल बता सकते हैं ना कि ये वाला कपड़े में शाइनिंग है, ऐसा हम देख लेते हैं, ठीक है। सिल्क वाले कपड़े में कितनी शाइनिंग होती है, ऐसे ही अगर हम दूसरा कोई कपड़ा देखें कॉटन, तो उसमें शाइनिंग नहीं होती। उसके बाद उसकी प्रकृति कैसी है, यानी कि वो ढीला है, लटका हुआ है, कड़ा है, बाहर निकला हुआ है, चिपकने वाला है, लहराता हुआ है, ठीक है, ये सारी चीज़ें हम देख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है छूने पर कैसा लगता है, यानी कि छूने पर वो सॉफ्ट लगता है, नरम लगता है, कड़क लगता है। जैसे कि जूट का आपने कभी बैग देखा हो, काफ़ी कड़क लगता है, चुभने वाला लगता है और मन ऐसा करता है कि जल्दी से उसे दूर भगा दें, ऐसा होता है। नरम कपड़ा कोई भी, आजकल वैसे फर वाले कपड़े चले हुए हैं, तो फर वाले कपड़े जब हम छूते हैं तो कितने ज़्यादा सॉफ्ट लगते हैं, ऐसा मन करता है बस उसे छूते ही रहो, मुलायम होता है काफ़ी ज़्यादा, ठीक है। और उबड़ खाबड़ भी होते हैं किसी किसी की सतह, और खुरदरा होता है, तो ये सारी चीज़ें हमें बुनावट से पता चलती हैं। ये वाला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से करके जाइएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला जो आपका क्वेश्चन है वो वस्त्रों पर सरल रेखाएं तीन प्रकार की होती है, प्रत्येक प्रकार का नाम लिखिए और उसकी विशेषताएं बताइए। तो सबसे पहले लंबवत रेखाएं, यानी कि जो लंबाई का आभास देती हैं, ठीक है, वर्टिकली होती हैं। और क्षितिज रेखा यानी कि जो हॉरिजॉन्टल होती है, चौड़ाई का आभास दिलाती है, कुछ इस तरीके से। और एक होती है तिरछी रेखाएं, तिरछी मीन्स इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके की जो रेखाएं होती है वो तिरछी होती है। ये रेखाएं कोण की कोटि और दशा पर निर्भर करती है और चौड़ाई और लंबाई दोनों को बढ़ाती है और घटाती हैं, ठीक है। चौड़ाई लंबाई दोनों को बढ़ा भी सकती हैं और घटा भी सकती हैं ये तिरछी रेखाएं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और पूछा जा सकता है, विक्रय और संवर्धन प्रभाग के क्या कार्य होते हैं, और कहूँ तो पूछा भी गया Sample paper में, तो फटाफट से इसका आंसर देखते हैं। सबसे पहला जो विक्रय होता है, विक्रय बढ़ाने का कार्य होता है इसका, ठीक है, बिक्री बढ़ाने का, उसके लिए विज्ञापन बनाने का कार्य करते हैं। विज्ञापन यानी कि आपने देख रखे हैं एडवर्टीजमेंट्स होते हैं इतने सारे, कुछ भी चीज़ हम बेच रहे हैं तो उसकी एडवर्टीजमेंट करना बहुत ज़रूरी है। अगर उसका विज्ञापन हम नहीं बना रहे हैं, उसका प्रचार नहीं कर रहे हैं, तो क्या हमारी चीज़ को कोई ख़रीदना पसंद करेगा? किसी को पता ही नहीं चलेगा कि हमने ये चीज़ खोली है, नई फैक्ट्री खोली है, नई ब्रांड खोली है, ठीक है। इस तरीके से दृश्य व्यापार भी होता है, विशेष कार्यक्रमों का प्रबंधन करते हैं और ये आयोजन, प्रचार व जनसंपर्क का कार्य करते हैं। तो ये वाला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट, आपसे पूछा जा सकता है, तो इसे बहुत अच्छे से करके जाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक अगला प्रश्न है, शैली और फैशन में क्या अंतर है? शैली और फैशन में क्या अंतर है, ये भी आपके Sample paper में पूछा गया था और रिपीट भी हुआ है काफ़ी बार, तो इसे भी करके जाना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्या है शैली? परिधान की अथवा उसकी सहायक सामग्री की विशेष दिखावट को कहते हैं। शैली कौन सी होती है? परिधान की एक सहायक सामग्री या फिर उसकी जो विशेष दिखावट है, यानी कि जो ऊपरी सजावट होती है, उसको हम शैली कह सकते हैं। लेकिन फैशन और शैली में अंतर होता है। क्या अंतर होता है? एक या अनेक शैलियों को जो किसी काल अवधि में सबसे अधिक प्रचलित होते हैं उसे फैशन कहते हैं। जैसे कि हम कहते हैं ना कि अभी ये कपड़ा ना फैशन में चल रहा है, ऐसा हम बोलते हैं, ट्रेंडिंग कपड़ा है, फैशन में चल रहा है, काफ़ी सभी लोग पहनना इसे पसंद कर रहे हैं। मैंने काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं आपको। इसकी जो चैप्टर है, चैप्टर नंबर 11, इससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने काफ़ी सारे आपके सेपरेट वीडियो में करा रखे हैं, तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी, वहाँ से जाके चेक कीजिएगा, ठीक है। तो जो फैशन है वो आपको समझ में आ गया कि फैशन यानी कि जो एक टाइम चल रहा है कि भाई अभी इस टाइम पीरियड में वो चल रही है, एक समय अवधि में जो फैशन चल रहा है उसको हम फैशन कहते हैं, या फिर जो शैली काफ़ी ज़्यादा प्रचलित हो गई है, एक या एक से अधिक शैली, उसको हम फैशन कहते हैं। तो शैली और फैशन में अंतर समझ में आ गया, दो नंबर में क्वेश्चन आ सकता है, अच्छे से करके जाइएगा। अब बाय द वे मैंने बहुत ही सारे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको करा दिए हैं। अब अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और मेरी मेहनत को थोड़ा सा सपोर्ट करने के लिए एक कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। प्लस में अगर न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर सकते हैं मेरे चैनल को, ताकि आपको और भी जो चैप्टर्स हैं और जो आपके और भी काफ़ी सारे जो सब्जेक्ट्स हैं उनकी तैयारी आपको यहाँ पे कराई जाती है, तो उसके लिए सब्सक्राइब कर सकते हैं। प्लस में telegram group को ज्वाइन कीजिए, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी। तो मिलेंगे एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए लाइक शेयर एंड कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you so much for watching this video.